हेलो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में आम लों सीखने वाले क्यूब रूट आफ नन पर्फेक्ट नंबर ओके तो सबसे पहले मैंने जो नंबर लिया है क्यूब रूट निकाला है 702 का तो आप ध्यान से देखे मैं क्या करती हूं सबसे पहले हम लोग ऐसा नंबर चूज क किसका क्यूब हो था 9 का तो क्या लिख सकते 729 इसमें कितना माइनस करेंगी कि 702 आजाएगा 27 ठीक है मैंने 702 के करीब ऐसा नंबर चूज के जो किसी का क्यूब होता हो तो मैंने देखा 729 और उसमें माइनस करें 27 क्यूब कि 702 आता है अब हमारे क्या काम होगा क्यूब रूट ओफ 729 माइनस 27 अपॉन क्यूब है इसलिए 3 से मंटिप्लाई किसका क्यूब रूट ओ 729 का ठीक है और उसका क्या करेंगे स्क्वाइर तो कैसे करते हैं सोल देखे 729 किसका था 9 27 3 ये क्या हो जागा 9 का स्क्वाइर इसका क्यूब रूट 9 और स्क्वाइर उसका चलिए 3 के टेबल में आएगा 9 टामस में कैंसल 9 एक पावर कैंसल 9 माइनस 1 अपॉन 9 ये क्यों हो जागा 9 माइनस 0.11 इसका एंसर हो जागा 8.889 ठीक है तो क्या है हमारा बेसिक फॉर्मूला ये समझते हैं बेसिक फॉर्मूला हमारा है अंडर रूट सॉरी क्यूब रूट ऑफ X प्लस माइनस Y इसको जागा क्यूब रूट ऑफ X ओके प्लस माइनस Y अपॉन क्यूब रूट है तो 3 क्रोस क्यूब रूट ऑफ X का स्कोएर ठीक है चलिए next question से समझते हैं चलिए next question हम थोड़ डिसमल वाला try करते हैं cube root of 215.64 हमें निकालना cube root of 215.64 चलिए सबसे closest one कौन सा जो किसी का cube होगा चलिए start से देखते हैं क्या है 216 इसकी close है तो क्या लिख देंगे under root cube root मतलब cube root of 216 अब कितना minus करेंगे तो 215.64 आजाएगा minus 0.36 fine अब हमलों formula में set करते हैं क्या लिखना है cube root of x मतलब 216 तो cube root of 216 minus क्या होगा 0.36 अब वोन किसके होगा 3 times of क्या cube root of 216 और उसका square अब इसको हमलों कर लेते हैं solve क्या हैगा cube root of 216 का 6 minus 0.36 upon 3 into 6 इसका cube root का 6 और उसके उपर power square 6 का square 3 के table में cancel हो रहा है 120.12 लिख देंगे 6 minus 0.12 upon 36 ठीक है ये फिर इसके table में 6 के table में ठीक है तो ये लिख देंगे 0.2 ये लिख देंगे 6 ठीक है 6 minus 0.2 upon 6 ये अभी भी लगदा cancel हो रहा 0.1 and 3 इसके बाद आप cancel नहीं होगा तो ये क्या होगा 0.1 upon 3 इसको divide कर ले क्या जाएगा 0.0.003 तो ये minus कर क्या जाएगा 5.997 तो एप्रॉक्स एंसर आएगा 5.9966 exact answer ये है आपका approximately ये आएगा तो आप बहुत ही अच्छे से options को tick कर सकते हो ठीक है next एक और question में बताऊंगी एक और question एक cube root of 1.19016 इसको पहले लिख लेंगे तो ऐसा कौन सा number जो इसकी close है और वो किसी का cube है 1 ओके बहुत ही simple था 016 ठीक है अब हम लोग formula से लिखेंगे cube root of 1 plus 0.19016 upon 3 times of किसका cube root of 1 और उसका square यह आप क्या करेंगे इसको डिवाइट करना तब किसी आप दो डिजिट को लिखें चलें मतलब 0.19 upon 3 यह रहे 1 plus 0.063 एड कर ले 1.063 यह आगे आपको approximate answer ठीक है आप option को इसी तरह इसली टिक कर लें तो चलिए इस formula में आप set करके सारा cube root निकाले किसका non perfect number का और बहुत ही जल्दी मिलेंगे next video में एक और trick में बताऊंगे cube root के लिए जो perfect number के लिए होगा thanks for watching my videos